तो हम बात कर रहे थे बृहस्पति आपके लगन चार्ट में विभिन्न भावों में जब आते हैं तो क्या-क्या रिजल्ट देते हैं। इस वीडियो में बात करेंगे पंचम भाव में जब बृहस्पति स्थित होते हैं तो आपको किस प्रकार का रिजल्ट दे सकते हैं। देखिए पंचम भाव, पंचम भाव वो भाव है जिसके कारक भी बृहस्पति माने जाते हैं और यहाँ पर आपके संतान, आपकी एजुकेशन, आपका टैलेंट, आपका जो कॉमन सेंस है या जो आपकी बुद्धि है उसको देखा जाता है। इसके अलावा आपके जो पूर्व जन्मों के जो पुण्य हैं, आपने जो पुण्य कर्म किए हैं वो यहाँ पर देखे जाते हैं। तो बृहस्पति यहाँ पर जब भी आते हैं तो बृहस्पति इस भाव के प्रति आपको बहुत ज़्यादा एक तो अलर्ट करते हैं और इस भाव के कार्यों में आपको हमेशा सहयोग करेंगे अगर अच्छी स्थिति में हुए तो। और जनरली देखा जाए तो पंचम भाव अगर कालपुरुष की कुंडली के हिसाब से देखें तो सूर्य की राशि इस भाव में आती है जो कि सिंह राशि है, इसलिए पंचम भाव जो है हमेशा बृहस्पति के लिए अच्छा ही कहा जाएगा। अब अगर आपकी कुंडली में पंचम भाव में अगर कोई ऐसी राशि है जहाँ पर बृहस्पति नीच के हो जाते हैं, जैसे मकर राशि है, या यहाँ पर बृहस्पति आपके शत्रु राशि में आ जाते हैं लगन के हिसाब से, तो हो सकता है कुछ मात्रा में आपको सही रिजल्ट ना मिले, लेकिन ओवरऑल यहाँ पर बृहस्पति काफ़ी अच्छा रिजल्ट देने के काबिल होते हैं। तो पंचम भाव में जब भी बृहस्पति आते हैं जातक को क्या-क्या देते हैं। देखिए जातक यहाँ पर नई चीज़ों को सीखने का बहुत ही ज़्यादा शौकीन होगा, वो वो पढ़ाई का बहुत ज़्यादा शौकीन होगा, वो बहुत अच्छे से कोई चीज़ को सीखेगा और वो दूसरों को भी सिखाएगा। इसी तरीके से उसका कॉमन सेंस, उसका जनरल नॉलेज, उसकी बुद्धि काफ़ी अच्छी होगी। ऐसा जातक बहुत अच्छे डिसीजन ले सकता है, सही गलत का निर्णय ऐसा जातक बहुत जल्दी कर सकता है। ऐसे जातक बहुत जल्दी डिसीजन लेने में काफ़ी माहिर होते हैं और ये ये फैसला बहुत जल्दी लेते हैं कि इनके लिए सही क्या है, गलत क्या है। इसी प्रकार से ये अपनी संतान के प्रति बहुत ही ज़्यादा अलर्ट होते हैं, संतान का ये बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। अब बृहस्पति एक मेल प्लेनेट है, तो पंचम भाव में जब भी ये आते हैं तो आपके पुरुष संतान होने की संभावना बढ़ जाती है। हालांकि आपको इसके लिए अपने पंचमेश को भी देखना पड़ेगा और पंचम भाव पर और कौन-कौन से ग्रहों की दृष्टि है उसको देखना पड़ेगा। बृहस्पति के साथ और कौन सा प्लेनेट आपके पंचम भाव में बैठा है उसको भी आपको देखना ही पड़ेगा। उसके बाद ही आप जज कर सकते हैं कि आपको कन्या संतान होगी या पुरुष संतान। लेकिन बात अगर ओनली हम बृहस्पति की करें तो बृहस्पति के पंचम भाव में आने से आपको ये संभावना बढ़ जाती है कि आपके पुरुष संतान जरूर होगी। तो यहाँ पर बृहस्पति जब भी होते हैं, ऐसा जातक का जो माइंड होगा वो बहुत ब्रॉड होगा और वो हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए प्रेरित होता रहेगा। उसमें सेल्फ मोटिवेशन होगा, यानी उसको और कोई के द्वारा अगर मोटिवेट किया जाएगा तो वो उतना मोटिवेट नहीं होगा जीवन में, वो खुद से ही मोटिवेट होगा, वो खुद की गलतियों से ही सीखेगा। और ऐसे जातक जो होते हैं बहुत ऐसे होते हैं ये लोग कि कुछ नया बनाने में या कुछ नया क्रिएट करने में या फिर ये कुछ नियम बनाने में बहुत ही माहिर हो सकते हैं। तो ऐसे जातकों के लिए अगर जॉब देखा जाए, ये ज़्यादातर पार्लियामेंट के जो बड़े पद हैं उन पे हो सकते हैं, ये मंत्री हो सकते हैं, ये अकाउंट से जुड़े हुए काम या जो टैक्स डिपार्टमेंट है उसमें कोई अधिकारी हो सकते हैं और इनको कॉमर्स का फील्ड बहुत ज़्यादा सूट करेगा। इसी तरह से ये इकोनॉमिक्स से जुड़े हुए हो सकते हैं, ये अर्थशास्त्री हो सकते हैं और वित्त मंत्री भी ये हो सकते हैं। तो इनको कोई ना कोई मंत्रालय मिला होता है, लेकिन ज़्यादातर जहाँ पर फाइनेंस से जुड़ा काम होता है, जहाँ पर धन से जुड़ा हुआ काम होता है, वहाँ पर इनके होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। इसी प्रकार से इनको धन की बहुत अच्छी समझ होती है, इनकी कैलकुलेशन पावर काफ़ी अच्छी होती है और ये इनका जो माइंड है काफ़ी मेच्योर होता है। तो ये एक अच्छी पर्सनैलिटी कहे जाएंगे। यहाँ पर जो गुरु होते हैं पंचम में तो वो लगन को देखते हैं। ऐसे में जातक डिसीजन मेकर होता है, बहुत अच्छा डिसीजन मेकर, एक अच्छा वकील भी जातक हो सकता है। वो दूसरे लोगों को कोई ना कोई सलाह दे सकता है, वो दूसरे लोगों के लिए कोई नियम निर्धारित कर सकता है। तो वो ये स्पष्ट पता लगा लेता है कि दूसरे लोग यानी जो भी लोगों को वो सलाह दे रहा है या जिनके लिए भी वो नियमों का निर्माण कर रहा है, उन लोगों के लिए वो नियम कितने सही हैं, कितने गलत हैं, तो इसका निर्णय वो बहुत जल्दी ही कर लेगा। तो ऐसे जातकों का माइंड काफ़ी तेज होगा, उनकी बुद्धि काफ़ी अच्छी होगी और उनमें मैच्योरिटी होगी अगर देखा जाए तो। तो इनका जो सपोर्ट है माइंड का, इनको बहुत ज़्यादा रहता है। ऐसे जातकों के पास इंट्यूशन पावर, इनका अंतर्ज्ञान भी बहुत अच्छा होता है। इसी तरह से ये कहीं पर भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं अपना, तो बहुत ही सोच समझ कर पैसा इन्वेस्ट ये करेंगे, तो इनको धन संबंधी मामलों में नुकसान होने के चांसेस कम ही रहेंगे। ये किसी को एक अच्छी फाइनेंशियल एडवाइस दे सकते हैं। ऐसे जातकों के ये देखा गया है कि इनको शेयर मार्केट से बहुत ज़्यादा लाभ हो सकता है, इनको शेयर मार्केट का बहुत अच्छा नॉलेज हो सकता है। ऐसे जातकों के स्टॉक ब्रोकर बनने के या स्टॉक मार्केट से जुड़ने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं भी होती हैं। तो ऐसे जातक हो सकते हैं कि इनको शेयर मार्केट का भी अच्छा नॉलेज हो या इस मामले में ये दूसरे लोगों को कुछ नया सिखा सकते हैं या एडवाइस भी दे सकते हैं। तो जो लोग विशेषकर जो शेयर मार्केट में कंसल्टेशन प्रोवाइड करते हैं इस तरह की, या जो कॉल या पुट का जो देते हैं, तो कहीं ना कहीं वो जो टिप देते हैं लोग, वो उनका पंचम भाव में बृहस्पति हो सकता है। इसी तरह से आपकी संतान और आपकी एजुकेशन अच्छी होगी, आपके पूर्व पुण्यों का लाभ आपको बहुत अच्छा मिलेगा इस जीवन में बृहस्पति के पंचम में होते हुए। इसी तरह से हो सकता है अगर आपका बृहस्पति खराब स्थिति में हो तो संतान और आपके बीच में थोड़ा बहुत मतभेद कुछ मामलों में हो सकता है, लेकिन ओवरऑल आप अपनी संतान की केयर बहुत ज़्यादा करेंगे, आप उससे अटैच बहुत ज़्यादा होंगे और ये हो सकता है कि आपकी जो एजुकेशनल फील्ड है उसी से आपकी संतान का भी जुड़ाव हो, उसी को वो भी फॉलो करें।
ऐसे जातकों के जब पंचम में बृहस्पति होते हैं, ये प्रेम संबंधों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसी तरह से इन जातकों के प्रेम संबंध बहुत लंबे चलते हैं, इनके दोस्त बहुत ही ज़्यादा हो सकते हैं और इनको मान सम्मान भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। और ये अपने दोस्तों के साथ कुछ ज्ञान की बातें हमेशा हमेशा शेयर करते रहेंगे अगर किसी का भी पंचम में बृहस्पति हुआ। तो ऐसे जातक अपने दोस्तों या इनसे जो भी लोग जुड़ेंगे उनको कोई ना कोई नॉलेज देंगे। इसी तरह से इनमें कोई अच्छा टैलेंट हो सकता है, इनकी सर्जन क्षमता बहुत अच्छी हो सकती है और इनमें क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि क्रिएटिविटी पंचम भाव दर्शाता है और इनमें डांस या सिंगिंग की जो कला है वो बहुत अच्छी हो सकती है। इसी तरीके से यहाँ पर बृहस्पति आते हैं तो आप अगर कोई मंत्र जप करते हैं, आप किसी गुरु से कोई सलाह लेते हैं, वो सलाह हो सकता है आपके लिए बहुत अच्छे से काम करे। बृहस्पति जब भी पंचम में आते हैं तो जातक कोई एक मंत्र लेकर अगर उसको वो सिद्ध करना चाहे तो ऐसा जातक बहुत जल्दी उसके रिजल्ट प्राप्त कर सकता है। और ऐसे जातक कुछ स्पिरिचुअल फील्ड में भी काफ़ी अच्छा ये लोग कर सकते हैं। तो ये काफ़ी आध्यात्मिक होंगे, इनकी संतान इनके लिए बहुत लकी साबित होगी। अगर बृहस्पति पंचम में है तो आपकी संतान होने के बाद आपके करियर में, आपके ओवरऑल आपके वेल्थ में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस आप लोग देखेंगे। तो ये जो पंचम का बृहस्पति है ये सब कुछ इस तरह की चीज़ें आपको देता है। पंचम भाव में बृहस्पति होने से आपकी हायर एजुकेशन भी अच्छी हो सकती है, आपको आध्यात्मिक नॉलेज भी बहुत ज़्यादा हो सकता है, आपको स्पिरिचुअल नॉलेज भी बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो पंचम दृष्टि इनकी पड़ती है वो आपके आपके नवम भाव पर पड़ेगी। नवम भाव पर इनकी दृष्टि पड़ने से आप ये पंचम भाव के मामलों में काफ़ी ज़्यादा लकी भी साबित होंगे। इसी तरह से आपका पंचम भाव का कोई भी कार्य होगा उसके लिए आपका लक हमेशा साथ देगा। इसके अलावा हो सकता है कि आप कोई इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर या कोई लेक्चरर हो सकते हैं, तो आपका कॉमर्स या इकोनॉमिक्स से जुड़ाव जरूर रहेगा। इसी मामले में अगर देखा जाए तो बृहस्पति को जब वो नवम को देख रहे होते हैं, आपकी कुछ लंबी दूरी की यात्राएँ अपनी एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ज़रूर हो सकती हैं। साथ ही आप अपने एजुकेशनल पर्पज़ के साथ साथ जीवन में बहुत सारी लंबी यात्राएँ ऐसी भी करेंगे जो आप अपनी संतान के लिए या आप अपने कोई भी ऐसे आध्यात्मिक यात्रा जो करेंगे कोई पर्पज़ के लिए आप करेंगे, ये आपके भाग्य का साथ बहुत ज़्यादा दिलाता है आपको पंचम भाव के कार्यों में। अगर बृहस्पति यहाँ पर पीड़ित हुआ तो फिर संतान का सुख या तो आपको मुश्किल से मिलेगा या फिर थोड़ा जीवन में लेट मिल सकता है। इसी तरह से आपकी एजुकेशन भी अच्छी नहीं होगी अगर बृहस्पति अच्छी स्थिति में नहीं है। उसके बाद वो देखते हैं आपके लाभ स्थान को, तो जातक के पास हमेशा धन आता रहेगा, वो सही तरीके से धन कमाएगा। ऐसे जातक स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके बड़ा पैसा बना सकते हैं। अगर ये धन के मामले में बहुत ज़्यादा लालची हो जाएं या ये जुए सट्टे में ज़्यादा पड़ जाएं तो इनको बहुत बड़ा नुकसान भी बृहस्पति करवाते हैं।
तो अगर बृहस्पति पंचम भाव में है, एक लिमिट में ही आपको रहना चाहिए और लिमिटेड ही आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, आपको लालच में बिल्कुल भी नहीं पड़ना चाहिए। इसी तरह से आपके जो भी कॉन्टैक्ट्स होंगे, जिन भी लोगों से होंगे, उन लोगों से भी आपको हमेशा हमेशा के लिए सपोर्ट और आर्थिक मदद मिलती रहेगी। साथ ही आप धन के मामले में किसी को कोई एडवाइस देंगे तो वो उसके लिए बहुत अच्छे से काम करेगी पंचम में बृहस्पति होते हुए। अब बृहस्पति यहाँ से आपके लगन को देखते हैं। जब ये लगन को देखते हैं तो आपको सीधा सीधा पंचम भाव से कनेक्ट कर देते हैं। ऐसे जातकों के पूर्व जन्म के अच्छे और बुरे कर्मों का प्रभाव उनको इस जीवन में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा दूसरे जातकों की तुलना में। इसी तरीके से आपके जो लगन है उसको ये पंचम भाव से जोड़ देते हैं। तो मैंने जैसे स्टार्टिंग में बोला, डिसीजन मेकिंग में बहुत अच्छे होते हैं, दूसरों को एक अच्छी सलाह दे सकते हैं और ऐसे जातक जहाँ भी काम करेंगे, जिस भी फील्ड में काम करेंगे, वो एक अच्छे निर्णायक के तौर पे माने जाएंगे। यानी ये किसी काम को मैनेज करने में या किसी काम में जैसे निर्णायक की भूमिका निभाने में काफ़ी अच्छे होंगे। तो ओवरऑल बृहस्पति यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देते हैं। लेकिन अदरवाइज़ यहाँ पर अगर मान लीजिए बृहस्पति की स्थिति अच्छी नहीं है, वो नीच की स्थिति में आ गए हैं, तो फिर आपको कुछ असंतुष्टि ज़रूर पंचम भाव के कार्यों में महसूस होगी, आपके एजुकेशनल कैरियर में महसूस होगी। और जो आपकी क्वालिफिकेशन है, आपने जो कुछ क्वालिफिकेशन स्थायित्व है जो जीवन में एजुकेशन के मामले में जो प्राप्त किया है, क्वालिफिकेशंस आपने ली हैं, उनके अकॉर्डिंग आपको काम मिलेगा नहीं, उनके अकॉर्डिंग आपको जॉब नहीं मिलेगा। आप जितना डिजर्व करते हैं, जितना धन डिजर्व करते हैं, जितना पेमेंट आप चाहते हैं अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, आप जब काम करेंगे तो उतना पेमेंट आपको मिलेगा नहीं। तो ऐसी स्थितियां भी क्रिएट हो सकती हैं अगर बृहस्पति अच्छी स्थिति में ना हो। साथ ही साथ संतान को लेकर भी कुछ इश्यू जरूर आ सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार के परिणाम देते हैं जब भी बृहस्पति आपके पंचम भाव में आते हैं। फिलहाल ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।